Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं तंत्रिका तंत्र यानी कि Nervous System के बारे में बताऊंगी, जिसके अंतर्गत central nervous system, peripheral nervous system, autonomous nervous system तीन पार्ट होते हैं। इसमें से मैं आज Central Nervous System के ब्रेन के सभी भागों के बारे में बताऊंगी और तंत्रिका तंत्र या Nervous System क्या है इसके बारे में। दोस्तों, वही चीज बताऊंगी जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखने पर आपको सब मालूम पड़ जाएगा। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम, चाहे किसी भी स्टेट का हो, TGT, PGT, KVS, NVS, CLT, Rajasthan PTI, DSSB, इन सभी के एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs questions के दिए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना आप न भूलिएगा। एंड दोस्तों, सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर वाइज मैं एमसीक्यूज प्रैक्टिस करा रही हूँ, उसको भी प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक पर, तंत्रिका तंत्र यानी Nervous System के बारे में जानते हैं। जैसा कि दोस्तों, तंत्रिका तंत्र यानी कि Nervous System क्या है। तंत्रिका तंत्र जो होता है यह Neurons से बना हुआ एक जाल होता है। Neurons क्या है दोस्तों, इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी। जो हमारा न्यूरॉन तंत्रिका तंत्र होता है वह Neurons से बना हुआ एक जाल है जो सोचने, समझने, असंतुलन और मैसेज को शरीर के अन्य अंगों तक पहुंचाने का काम करता है। ठीक है, हमारा तंत्रिका तंत्र किससे बना हुआ जाल है? Neurons से। और यह क्या करता है, जो भी हम हमको कोई संदेश प्राप्त होता है तो हमारे त्वचा से स्पर्श का, हमारे कान से सुनने का, हमारे आंख से देखने का, जीभ से स्वाद लेने का और कान से सुनने का, यानी जो भी हम देखते हैं काला, नीला, हरा, पीला, ये इस प्रकार का वस्तु है, उसका संदेश जो है हमारे मैसेज को यानी संदेश को हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाता है और मस्तिष्क उसका निर्णय लेकर के उस संदेश को हमारे अंगों तक, मांसपेशियों तक पहुंचाता है, जिससे हम कार्य करते हैं। यह क्रिया यानी यह कार्य हमारे तंत्रिका तंत्र यानी कि Nervous System का होता है। दोस्तों, तंत्रिका तंत्र का निर्माण जो है तंत्रिका कोशिका Neurons से होता है। तंत्रिका तंत्र की कार्यात्मक इकाई होती है Neurons. जैसे हमारे शरीर की सूक्ष्मतम इकाई होती है, सबसे छोटी इकाई कोशिका होती है, उसी तरह हमारे तंत्रिका तंत्र की कार्यात्मक इकाई जो है वो Neurons होती है।
जैसा कि दोस्तों न्यूरॉन के बारे में जब मैं बताऊंगी तो आपको डिटेल में पता चल जाएगा कि न्यूरॉन, न्यूरॉन में सेंसरी न्यूरॉन और मोटर Neurons होते हैं जो हमारे शरीर को संदेश मस्तिष्क को देते हैं और मस्तिष्क से संदेश को हमारे अंगों तक पहुंचाते हैं, जिस कारण से हमारे हाथ पैर चलते हैं, उसके अनुसार हम कार्य करते हैं। तंत्रिका तंत्र का प्रारंभ जो है वो हाइड्रा से होता है। एंड दोस्तों मनुष्य शरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका यानी न्यूरॉन ही होती है, जो 90 सेंटीमीटर लंबा होता है और यह जीवन में सिर्फ एक बार इसका विभाजन होता है। जैसे कि दोस्तों चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जिसमें तंत्रिका तंत्र की संरचना और इससे संबंधित होने वाले रोगों का अध्ययन किया जाता है उसको न्यूरोलॉजी बोला जाता है। जैसा कि दोस्तों हम समझ गए कि तंत्रिका तंत्र यानी Nervous System जो होता है वह न्यूरॉन से बना होता है। इस Nervous System का भाग कार्य क्या होता है? जैसे कि दोस्तों यह शरीर के भागों में समन्वय यानी कोऑर्डिनेशन तालमेल बैठाता है और विभिन्न जानकारी के प्रसारण यानी ट्रांसमिशन के लिए रिसेप्टर्स और इफेक्टर्स के बीच आवश्यक कड़ी बनाता है, इसलिए इसको तंत्रिका तंत्र कहते हैं। दोस्तों रिसेप्टर्स क्या होता है, कई बार पूछ लिया जाता है। रिसेप्टर्स क्या होता है, यानी कि रिसेप्टर्स वह होता है जो हमारे अंगों से, इंद्रियों से आती हैं और वह मस्तिष्क से वातावरण के ज्ञान को हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाती है। जो मनुष्य को वातावरण में बदलाव आता है उन सब का आभास को हमारे मस्तिष्क को पहुंचाता है। जैसे कि शरीर से कोई चीज स्पर्श करे तो चमड़ी इसका आभास हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाती है, ठीक है। और रासायनिक पदार्थ का स्वाद जो है जीभ हमको मस्तिष्क तक पहुंचाती है। खुशबू या दुर्गंध के बारे में नाक हमको मस्तिष्क तक पहुंचाती है। आवाज के बारे में कान हमको मस्तिष्क तक पहुंचाती है। अंधेरे उजाले का चित्र के बारे में आंख हमको मस्तिष्क तक पहुंचाती है। तो इस प्रकार रिसेप्टर्स में जो होता है संदेश जो है वातावरण से हमारे मस्तिष्क तक जाते हैं, फिर मस्तिष्क उस पर क्रिया करता है, लेता है, और जब क्रिया कर लेता है तो फिर वह इफेक्टर्स यानी हमारे अंगों तक पहुंचाता है। तो इफेक्टर्स क्या होता है? इफेक्टर्स में क्या होता है कि वे सभी अंग यानी बॉडी पार्ट्स आते हैं इफेक्टर्स में, जो उदा उद्दीपन यानी संदेशों का जवाब देते हैं, जैसे मांसपेशी, ग्रंथि, कोशिका आदि। जैसे कि दोस्तों एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ सकते हैं कि जैसे हमको कोई कार्य करना है, हमको कोई चीज उठाना है, कोई बुक रखा हुआ है, उस बुक को देखकर यानी हमारा आंख का कर, कार्य कर रहा है, आंख ने उस बुक को देखकर उस संदेश को हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाया कि उसको हमको उठाना है। अब मस्तिष्क निर्णय ले लेता है कि हमको उस बुक को उठाना है, यानी कि दोस्तों कि जब हमारा आंख देखता है उस बुक को, तो आंख जब हमारे संदेश पहुंचाता है मस्तिष्क तक कि उस बुक को उठाना है, तो यह रिसेप्टर्स का काम हो गया। और जब मस्तिष्क ये सोच लेता है कि इस बुक को उठाना है और वह हमारे अंगों को क्रियाशील बनाता है, यानी कि वह उस संदेश को हमारे अंगों तक पहुंचाता है, तो वह इफेक्टर्स का काम करता है। जब उस संदेश और निर्णय को अंगों तक पहुंचाता है तो हम उस पुस्तक को उठाते हैं, तो यह इफेक्टर्स का काम हो गया। यानी कि इफेक्टर्स में वे सभी बॉडी पार्ट्स आते हैं, यानी शरीर के अंग आते हैं जो उद्दीपन यानी संदेशों का जवाब देते हैं, जैसे मांसपेशी, ग्रंथि, कोशिका आदि। जैसे कि दोस्तों हमारे Nervous System में जो Neurons होते हैं वह sensory neurons and motor neurons होते हैं। यही सेंसरी Neurons जो है हमारे अंगों से संदेश को मस्तिष्क तक ले जाता है और मोटर Neurons उन मस्तिष्क के संदेश को, निर्णय को हमारे अंगों तक पहुंचाता है, जिससे हमारे शरीर की विभिन्न क्रियाएं संपन्न होती हैं। इस प्रकार हमने जाना कि तंत्रिका तंत्र क्या है। दोस्तों अब हम बात करेंगे कि तंत्रिका तंत्र के प्रकार के बारे में। तंत्रिका तंत्र जो है वह तीन प्रकार का होता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी जिसे Central Nervous System यानी सीएनएस बोला जाता है। दूसरा परिधीय तंत्रिका तंत्र यानी Peripheral nervous system जिसे PNS बोला जाता है। तीसरा स्वायत्त तंत्रिका तंत्र यानी ऑटोनॉमस Nervous System जिसे ANS बोला जाता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी सीएनएस यानी Central Nervous System के अंतर्गत हमारा मस्तिष्क और Spinal card यानी मेरु रज्जु आता है। और परिधीय तंत्रिका तंत्र यानी Peripheral nervous system के अंतर्गत PNS के अंतर अंतर्गत तिरालीस जोड़े नाड़ियां आती हैं। तिरालीस जोड़े नाड़ियों में से बारह जोड़े नाड़ियां हमारे दिमाग यानी दिमाग के कार्निथल नाड़ी से निकलती हैं और इकतीस जोड़े नाड़ियां स्पाइनल नाड़ी यानी कि Spinal card से निकलता है। एंड तीसरा स्वायत्त तंत्रिका तंत्र यानी कि ऑटोनॉमस Nervous System होता है। यह भी दो प्रकार का होता है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र यानी कि सिंपैथेटिक Nervous System और दूसरा परानुकंपी तंत्रिका तंत्र यानी कि पैरासिम्पैथेटिक Nervous System. तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी Central Nervous System के मस्तिष्क के भाग के बारे में जानेंगे, क्योंकि दोस्तों एक वीडियो में ये सभी पार्ट्स क्लियर नहीं हो पाएंगे। इसके लिए चार पांच पार्ट्स में हमको छोटा-छोटा करके बताना है जिससे आपको समझने में आसानी हो। तो आज हम समझेंगे Central Nervous System में दो भाग आते हैं, मस्तिष्क और मेरुरज्जु यानी कि Spinal card. तो हम मस्तिष्क के बारे में जानेंगे। मस्तिष्क यानी Brain, इसकी उत्पत्ति एक्टोडर्म से हुई है, भ्रूण के एक्टोडर्म से। जैसा कि दोस्तों मस्तिष्क का जो मस्तिष्क हमारा जो होता है, जो हमारी क्रेनियल यानी कपाल होती है, खोपड़ी की हड्डी होती है क्रेनियल, जिसमें आठ हड्डियां पाई जाती हैं खोपड़ी में, वो खोपड़ी में ही उसके नीचे ही हमारा मस्तिष्क जो है वो सुरक्षित रहता है। जब भी हमको चोट लगता है तो सबसे पहले हमारे मस्तिष्क के ऊपर जो हड्डी होती है उस पर लगता है। एंड दोस्तों जो मस्तिष्क का भार होता है वो 1220 से 1400 ग्राम यानी कि टोटल बॉडी वेट का दो परसेंट यानी एक बटे पचासवां भाग होता है। यानी कि महिलाओं में इसका भार 1250 से 1350 ग्राम और पुरुषों में 1350 से 1450 ग्राम होता है। जैसा कि वेरी इंपॉर्टेंट है कि मस्तिष्क यानी ब्रेन के चारों तरफ एक झिल्ली होती है जिसे मेनिंजेज झिल्ली बोला जाता है। अब मेनिंजेज झिल्ली के अंदर द्रव भरा रहता है जिसे मेनिंजाइटिस द्रव कहा जाता है, जो रक्त संचार का कार्य करती है। मेनिंजेज झिल्ली जो है वो तीन परत होती है। मेनिंजेज झिल्ली कितनी परत होती है? तीन परत होती है। मेनिंजेज झिल्ली की तीन परत कौन कौन सी होती है? ड्यूरामीटर, आर्कनायड, पायामीटर। ड्यूरामीटर जो होता है वह सबसे ऊपरी परत यानी कठोर एवं लचीली होता है, और मध्य परत जो होता है आर्कनायड होता है जो मुलायम एवं सेरम की बनी होती है, और सबसे आंतरिक परत होता है पायामीटर जो सबसे नीचे होता है, यह संयोजी ऊतक की बनी होती है। इसी से मस्तिष्क को ऑक्सीजन तथा पोषक पदार्थ प्राप्त होते हैं। इसी के नीचे हमारा मस्तिष्क होता है। अब बात करेंगे दोस्तों कि हमारे मस्तिष्क यानी ब्रेन के कितने भाग होते हैं। मस्तिष्क के दोस्तों तीन भाग होते हैं, अग्र, मध्य और पश्च। अग्र मस्तिष्क यानी जिसे फोर ब्रेन कहते हैं, मध्य मस्तिष्क जिसे मिड ब्रेन कहते हैं, एंड पश्च मस्तिष्क यानी जिसे हिंड ब्रेन कहा जाता है। अग्र मस्तिष्क यानी फोर ब्रेन के अंतर्गत टेलीएन्सेफेलॉन एंड डाईएन्सेफेलॉन आता है। टेलीएन्सेफेलॉन के अंतर्गत प्रमस्तिष्क यानी Cerebrum और लिम्बिक सिस्टम आता है, और डायनएन्सेफेलॉन के अंतर्गत Thailemus और Hypothalamus आता है। एंड मध्य मस्तिष्क यानी मिड ब्रेन में कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरिब्रल पेंडिकल आता है, और पश्च मस्तिष्क मस्तिष्क यानी कि हिंड ब्रेन में Cerebellum और Medula ablanggeta आता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अग्र मस्तिष्क यानी फोर ब्रेन के बारे में।
जैसा कि अग्र मस्तिष्क यानी फोर ब्रेन के दो भाग हैं, टेलीएन्सेफेलॉन और डायनएन्सेफेलॉन। टेलीएन्सेफेलॉन जो है अग्र मस्तिष्क के आगे का भाग होता है और डायनएन्सेफेलॉन अग्र मस्तिष्क के नीचे का भाग होता है। टेलीएन्सेफेलॉन में प्रमस्तिष्क और लिम्बिक सिस्टम आता है, डायनएन्सेफेलॉन में Thailemus और Hypothalamus आता है। सबसे पहले बात करेंगे प्रमस्तिष्क यानी कि Cerebrum की। प्रमस्तिष्क यानी Cerebrum जो है मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, ये ध्यान में रखिएगा। और दोस्तों प्रमस्तिष्क जो है वह बुद्धिमत्ता व चिंतन का केंद्र होता है। Cerebrum जो होता है बुद्धिमत्ता और चिंतन का केंद्र होता है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। बुद्धिमत्ता और चिंतन का केंद्र कौन होता है? Cerebrum यानी कि प्रमस्तिष्क। यह सोचने, कल्पना करने, स्पर्श, दृष्टि, स्वाद तथा सुनने, इन सभी का नियंत्रण करता है। अंकीय गणना करना हो गया, तार्किक क्षमता, निर्णय लेने के बीच संपूर्ण बुद्धिमत्ता का केंद्र होता है हमारा प्रमस्तिष्क यानी कि Cerebrum. दोस्तों Cerebrum और Cerebellum में आप कंफ्यूजन हो जाते हैं। Cerebrum अग्र मस्तिष्क का भाग है जिसमें ब्रह्म लगा है, और Cerebellum पश्च मस्तिष्क का भाग है। Cerebrum जो है सबसे बड़ा मस्तिष्क का भाग है और यह बुद्धिमत्ता व चिंतन का केंद्र है, ये ध्यान में रखिएगा। दोस्तों यह ध्यान में रखने वाली बात है कि जो प्रमस्तिष्क यानी Cerebrum है इसके दो अर्धगोलार्ध होते हैं और प्रत्येक अर्धगोलार्ध जो है वो दो भागों में बटा होता है, कार्टेक्स और मेडुला। कार्टेक्स यानी बाहरी भाग, मेडुला यानी आंतरिक भाग। कार्टेक्स यानी बाहरी भाग ग्रे रंग का द्रव होता है उसमें, जिसे ग्रे मैटर कहते हैं, और मेडुला जो आंतरिक भाग होता है उसमें श्वेत द्रव होता है जिसे व्हाइट मैटर कहते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। और दोस्तों इसके जस्ट उल्टा मेरुरज्जु होता है। मेरुरज्जु में कार्टेक्स यानी बाहरी भाग श्वेत द्रव होता है यानी व्हाइट मैटर, और मेडुला यानी भीतरी भाग ग्रे द्रव यानी कि ग्रे मैटर होता है। तो इस प्रकार हम जाने कि जो हमारा प्रमस्तिष्क Cerebrum होता है वह बुद्धिमत्ता और चिंतन का केंद्र होता है। जितने भी हम सोचते समझने की क्रिया करते हैं और किसी भी चीज को अंकीय गणना करना हो गया, तार्किक क्षमता, निर्णय लेने की क्षमता, संपूर्ण बुद्धिमत्ता का केंद्र है हमारा प्रमस्तिष्क यानी Cerebrum. अब हम बात करते हैं लिम्बिक सिस्टम। लिम्बिक सिस्टम जो होता है वह गुस्सा आने पर, प्यार होने पर, डर लगने पर, चिंता होने पर क्रिया करता है।
नेक्स्ट है दोस्तों, ये तो था एन टेलीएनसेफेलॉन यानी कि के अंतर्गत प्रमस्तिष्क और लिम्बिक सिस्टम। अब बात करते हैं डायन एनसेफेलॉन के अंतर्गत आने वाले Thailemus और Hypothalamus के बारे में। Thailemus जो होता है वह ठंडा, गर्म और दर्द का अनुभव कराता है। कोई वस्तु ठंडा है कि गर्म है इसका आभास कराता है, और हमारे शरीर में अगर हम सुई चुभोएंगे, कहीं पर चोट लगेगा तो इसका अनुभव कराता है हमारा Thailemus. या दर्द होगा अपने आप तो भी दर्द, इसका अनुभव कौन कराता है? Thailemus. ठीक है, मान लो हमारे पैर में दर्द हो रहा है, हमको कैसे पता चला कि हमारे पैर में दर्द हो रहा है, तो यह हमारा Thailemus बताता है। दोस्तों Thailemus जो होता है वह संवेदी कोशिकाओं के झुंड से इसमें थैलेमिक केंद्र बना होता है, जिसे रिले स्टेशन बोला जाता है। दोस्तों यह संवेदी तंत्रिकाओं से आए हुए आवेगों को Cerebrum के संबंधित क्षेत्र में भेजते हैं। जैसे कि दोस्तों जो भी हमारे बाहर से अंगों के द्वारा आवेग यानी संदेश आते हैं, सबसे पहले पहले वह Thailemus के पास आते हैं और फिर Thailemus क्या करता है, इसको Cerebrum यानी प्रमस्तिष्क के अन्य क्षेत्रों में भेजता है। इस प्रकार यह एक स्टेशन का कार्य करता है, यानी Cerebrum के संबंधित क्षेत्र के मोटर तंत्रिकाओं से आए हुए आवेगों को मस्तिष्क के संबंधित अंग तक भेजने का कार्य भी यह करता है। यानी यदि हमारे अंगों से संदेश मस्तिष्क की तरफ जा रहे हैं तो भी सबसे पहले Thailemus के पास जाएंगे, और Thailemus ही यह प्रमस्तिष्क के सभी अंगों तक भेजता है। यदि यह मस्तिष्क से बहुत सारे संदेश हमारे अंगों तक आ रहे हैं तो भी सबसे पहले Thailemus के पास आएंगे और Thailemus इसको हमारे समस्त अंगों तक भेजता है। ठीक है, Thailemus इसको समस्त अंगों तक भेजता है। इस प्रकार यह एक स्टेशन का कार्य करता है। ठीक है, Thailemus क्या करता है? ठंडा, गर्म और दर्द का अनुभव बताता है। नेक्स्ट है Hypothalamus. Hypothalamus जो होता है यह प्रेम, घृणा, हर्ष, विषाद, क्रोध, सेक्स यानी सभी प्रकार की भावनाओं का केंद्र जो होता है वह Hypothalamus होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है Hypothalamus. यह डायनएन्सेफेलॉन का निचला भाग होता है। ठीक है, यह सभी भावनाओं का केंद्र होता है। और दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है कि और यह ताप नियंत्रित केंद्र है, हार्मोन पर नियंत्रण करता है, यानी पीयूष ग्रंथि में हाइपोथेल हार्मोन को भेजना इसका कार्य होता है। यह जल संतुलन के नियंत्रण का केंद्र है, संतुलन नियामक केंद्र है, भूख प्यास लगने का भी केंद्र है तथा कार्बोहाइड्रेट और वसा का उपापचय जैसे कार्य भी यह करता है। इतने सारे कार्य करता है, इसको ध्यान में रखिएगा। ठीक है, एंड दोस्तों अब बात करते हैं मध्य मस्तिष्क की। मध्य मस्तिष्क यानी मिड ब्रेन, ये Cerebrum यानी प्रमस्तिष्क के नीचे आधा छिपा हुआ मस्तिष्क का छोटा सा भाग होता है जो दिखाई नहीं देता है, छोटा सा दिखाई देता है, ठीक है, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट है यह। यह इसके नीचे पोन्स वेरेली होता है। इसके बाहरी सतह श्वेत होता है जो अनेक तंत्रिकाओं के तंतुओं से बनी होती है। जैसे कि दोस्तों मध्य मस्तिष्क यानी मिड ब्रेन के दो भाग होते हैं, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरिब्रल पेंटकल। कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो होता है यह देखने तथा श्रवण क्षमता पर नियंत्रण करता है, यानी कि शरीर संतुलन, आंखों की गति को नियंत्रित करने का केंद्र है। यह कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो सुपीरियर यानी ऊपर वाला भाग होता है वह देखने का काम करता है, जो इंफीरियर या नीचे वाला भाग होता है वह सुनने से संबंधित कार्य करता है। यानी आपको ध्यान रखना है कि कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो है मध्य मस्तिष्क का जो भाग है वह देखने और सुनने से संबंधित है, ठीक है, देखने और सुनने की क्षमता पर नियंत्रण करता है, ठीक। और जो सेरिब्रल पेंडकल है यह सेरिब्रल कॉर्टेक्स को मस्तिष्क के अन्य भागों तथा मेरुरज्जु से जोड़ता है। जैसे कि दोस्तों मध्य मस्तिष्क, पोन्स वेरेली तथा Medula ablanggeta ये सब मिल करके मस्तिष्क का स्तंभ यानी ब्रेन स्टेम बनाते हैं। ये तो हुआ दोस्तों मध्य मस्तिष्क का भाग। अब हम बात करेंगे पश्च मस्तिष्क यानी हिंड ब्रेन के बारे में। पश्च मस्तिष्क में तीन भाग आते हैं, Cerebellum, pons Varolii, medulla oblongata. Cerebellum जो होता है यह वेरी इंपॉर्टेंट है, यह नहीं होता तो हम कोई भी कार्य नहीं कर पाते, न हम चल पाते, न कोई हम गति कर पाते, ठीक है। जैसे कि दोस्तों Cerebellum को छोटा मस्तिष्क भी बोला जाता है। जैसे कि मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग प्रमस्तिष्क, जो अग्र मस्तिष्क का भाग होता है Cerebrum होता है, उसी प्रकार यह Cerebellum को छोटा मस्तिष्क यानी मस्तिष्क का दूसरा महत्वपूर्ण भाग माना जाता है। यह हमारी गति यानी मूवमेंट, शरीर के आसन यानी बॉडी पोस्चर और शरीर के संतुलन यानी बॉडी बैलेंस तथा नृत्य करते समय अथवा खेलते समय शारीरिक संतुलन बनाने का कार्य करता है। इसके कारण यानी Cerebellum के कारण ही हम गिरे बिना चल सकते हैं, इसी के कारण हम नई चीजें सीख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। यह पोन्स वेरोलाई और Medula ablanggeta के पीछे भाग पर स्थित है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। जैसा कि दोस्तों कोई जब शराब पीता है तो वह लड़खड़ाने लगता है, क्योंकि उसका सीधा असर Cerebellum पे पड़ जाता है, वह अपने आप को बैलेंस में नहीं रख पाता है। तो Cerebellum जो है हमारी गति को नियंत्रित करता है। यह नहीं होता तो हम चल फिर नहीं सकते और कोई नई चीज नहीं सीख पाते।
ठीक है। एंड दोस्तों नेक्स्ट है पश्च मस्तिष्क का भाग यानी हिंड ब्रेन का भाग पोन्स वेरोली। पोन्स वेरोली जो होता है यह Cerebellum के बीच Medula ablanggeta के ऊपर है। ये सारा श्वेत द्रव होता है, सारा का सारा श्वेत द्रव यानी व्हाइट मैटर होता है। यह एक कड़ी बनाता है, यानी मस्तिष्क के विभिन्न भागों को एक दूसरे से जोड़ने का काम करता है। यानी Cerebellum को मेडुला से ऊपर, मध्य मस्तिष्क द्वारा नीचे Cerebellum से जोड़ता है। यह अर्धगोलार्ध को भी एक दूसरे से जोड़ता है। अब बात करते हैं दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट Medula ablanggeta की, जो पश्च मस्तिष्क का तीसरा भाग होता है, सबसे अंतिम भाग होता है। दोस्तों Medula ablanggeta क्या करता है कि वह उन जैविक कार्यों को नियंत्रित करता है जिन पर हमारी इच्छाओं का कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी सभी अनैच्छिक क्रियाओं को यह नियंत्रित करता है। ठीक है, उन जैविक कार्यों का नियंत्रण करता है जिन पर हमारी इच्छाओं का कोई फर्क नहीं पड़ता। यह पोन्स वेरोली तथा मेरुरज्जु के बीच में स्थित होता है। जैसे कि दोस्तों पाचन तंत्र में आंत के क्रमानुकंचन गति, जिस पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता है। क्या आप खाते हैं तो आपको पता चलता है कि खाना आप पचा रहे हैं? नो, वो अपने आप कार्य कर रहा है, यानी उसको कंट्रोल कर रहा है Medula ablanggeta, जिस पर हमारी कोई इच्छाओं का फर्क नहीं पड़ता, उस चीज को कंट्रोल करता है Medula ablanggeta. जैसे पाचन तंत्र हो गया, रक्त परिसंचरण तंत्र यानी ब्लड सर्कुलेशन हो गया, हृदय धड़कन यानी हार्ट बीट हो गया, श्वसन क्रिया हो गया, इस सभी अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करता है Medula ablanggeta. इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। और यह मस्तिष्क को रीढ़ रज्जु यानी कि मेरु रज्जु से जोड़ता है। ठीक है। एंड दोस्तों जैसे कि Medula ablanggeta के और बहुत सारे कार्य हैं, जैसे कि मेन कार्य हमने बता दिया कि हमारे अनैच्छिक क्रियाओं जिस पर कोई फर्क नहीं पड़ता हमारी इच्छाओं का, उस पर कार्य करता है। पाचन तंत्र, रक्त परिसंचरण तंत्र, हृदय धड़कन, श्वसन क्रिया, इन सब का अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करता है। एंड दोस्तों यह किसी शब्द का ठीक प्रकार से उच्चारण करना यानी स्मूथ स्पीच एंड जठर मार्ग को स्राव होने वाले पदार्थों तथा प्रेरक क्रियाओं को भी नियंत्रित करता है। तो दोस्तों इस प्रकार हमने Central Nervous System के अंतर्गत दो भाग आते हैं, हमारा मस्तिष्क यानी ब्रेन और Spinal card यानी मेरुरज्जु। ब्रेन के बारे में हमने जाना। एंड दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में हम मेरुरज्जु यानी Central Nervous System के दो भाग ब्रेन के बारे में इसमें बताया मैंने, और नेक्स्ट पार्ट में मेरुरज्जु यानी Spinal card के बारे में बताऊंगी। फिर नेक्स्ट पार्ट में मैं PNS यानी Peripheral nervous system के बारे में बताऊंगी। उसके नेक्स्ट पार्ट में मैं ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम यानी कि ANS के बारे में बताऊंगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। और सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे बने रहिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।